हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपके साख शियर करने वाली हूँ एक बहुत ही अच्छी हूम रेमेडी जिसको यूज करने के बाद आपको गोल्ड फेसेल कलवाने की जुरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वो हमारे फेस में बिल्कुल गोल्ड की तरह ही निखार देता है मैंने अभी ट्राइ की वो और उसके बाद में उपर वीडियो बनाने आई हूँ तो वो हमारे कीचन में बहुत ही आसानी से मिल जाती है क्योंकि वो हर गर की जरूरत है और हमें पता नहीं होता कि बहुत चीज इतना अच्छा असर कर सकती है तो चली सीधा जलते हैं कीचन के अंदर और बनाते हैं उस रेमेडि को वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा दूसरों के साथ शियर जूर कीजेगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए क्यूंकि मैं आपके लिए इसी तरह से हर रोज नहीं नहीं वीडियो लाती रहूंगी तो चलीए चलते हैं कीचन के अंदर तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए एक फ्रेस टमाटर लाल टमाटर मैंने लिया है यहां पर कोई भी टमाटर आप ले लीजिए रेड कलर का और दूसरे चीज जो हमें चाहिए वह हल्दी हल्दी अगर और और अर्गिनिक होगी तो और भी अच्छी बात है उ अब यह जो टमाटर का एक भाग है यह देखिए इसको हमने टर्मरिक पाउडर में डिप करना है जो बावल में हमने लिया है हल्दी उसमें हमने इसको डिप करना है देख लीजे इस तरह से और फिर इसको हमने देखिए अब मैं अपनी हाथ पर आपको दिखा रही हूँ उ जैसा एक gold facial करवाने के बाद आता है अभी मैं आपको दिखा दूँगी अपने मेरे हाथ में देख लीजेगा आप कितना फरक आ गया है यह देख लीजे अभी आपको लग रहा होगा कि इसमें हल्दी है तो मैं धोकर के आपको दिखाती हूँ यह देखिए कितना फरक आया है सेम वैसा निखा रहाता है जैसा gold facial करवाने के बाद होता है क्योंकि जो टमाटर हम यूज कर रहे हैं उसमें विटामिन A, C और सिट्रिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को फियर बनाता है और यह नैच्रल क्लींजर का काम भी करता है इसमें bleaching agent होता है तो स्किन के लिए बह 5 मिनट आप कम से कम 5 मिनट कीजिए और 10 मिनट तक अगर आप मसाज करती है तो और भी अच्छा है फिर उसके बाद आपने फेस को वास कर लेना है ठंडे पानी से फ्रेस वाटर से फिर देखिए फिर देखिए आपके स्किन पर कैसा निखा राता है अभी मैं आपको दिखा आपने इस तरह से पूंचना है रब नहीं करना है डैप डैप आपने करना है टावल से साफ टावल से आपने फेस को और देख लीजिए स्किन के उपर ग्लोव आपके सामनी है और कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके जुरूर बताइएगा इसी तरह से नई नई होम र खर देख ब aprender कि अशन करना है और है झापने बूल से सामनी है ₂uleश bolर भी मढ़ें अपने attitude आपके से बेख वाने करना है यह भर आपने खerson है